अडर्ट फिल्मों से बॉलिवुड फिल्मों तक का सफर तै करने वाली सनी लियोनी के बारे में आज कौन नहीं जानता सनी लियोनी भारत की वे पहली महिला है जो पॉर्ण इंडरस्टी से सीधे बॉलिवुड की सफल हिरोनों की लिस्ट में शामिल हुई है आज हम सनी के बारे में आपको कुछ ऐसी बाते बताएंगे जो बहुत ही कम लोग जानते हैं तो चलिए सनी का जनम 13 मई 1980 को एक पंजाबी फैमिली में हुआ सनी का असली नाम करंजी कौर वोरा है सनी ने जब पॉन फिल्म में जाने का फैसला किया तो सनी के परिवार ने सनी से अपना नाता तोड़ लिया सनी ने 16 साल की उमर में ही अपनी वर्जनाल्टी खो दी थी और 19 वर्ष की आयू में सनी ने अपनी पहली अडल्ड फिल्म शूट करवाई थी सनी ने 40 से भी ज़ादा अडल्ड फिल्मों में काम किया है सनी तामिल फिल्मों में भी काम कर चुकी है उनकी पहली तामिल फिल्म वोड़ा करी थी सन 2003 में सनी को बहतर मॉडलिंग के लिए फेंट हाउस ओफ दा इयर घोशित किया गया था और यहीं से सनी ने अपनी अडल्ड फिल्मों के करियर की शुरुआत की थी सनी को लिखना बहुत पसंद है और वे खाले वक्त में कहानी लिखना बहुत पसंद करती है सनी को 2005 में कल्यूक फिल्म के लिए मुहित सूरी ने एक प्रस्ताव दिया था लेकिन पैसे जादा मांगनी की वज़ा से सनी को वे फिल्म नहीं मिल पाई फिर 7 साल बाद सनी की पहली फिल्म जिसम 2 रिलीज हुई जिसम 2, जैटपॉट, रागनी MMS 2 जैसी फिल्मों में वे अपनी पुरानी चवी की छाप छोड़ चुकी है और दर्शकों ने भी इसे काफी पसंद किया आलम यह था कि लोग इन फिल्मों को सिर्फ सनी लियोन के नाम से ही देखा करते थे सनी ने 40 से भी जादा पॉन मुवीज की है बिग बॉस के घर में दाखिल होने और हिंदी फिल्मों में आने से पहले उनका भारत में लोगों ने खुब विरोध किया फिल्म जिस्म 2 के पोस्टर को लेकर भी तब खुब बवाल मचा था 2014 में गूगल पर सबसे जादा सर्च की जाने वाली सलेबरेटी सनी लियोन ही है वे पहली ऐसी अडर्ट फिल्मों की अभिनीतरी हैं जो कि मुक्धारा की हिंदी सिन्मा में इतनी जादा चर्चित रही है उन्हें कई पूरुसकारों से भी सम्मानित किया जा चुका है अगर हम 2013 की सबसे अमीर पॉर्ण स्टार की सूची देखें तो सनी लियोन 19 स्थान पर आती है तो दोस्तों यह थी कुछ बातें सनी लियोनी के बारे में ये वीडियो आपको कैसी लगे कमेंट करके जुरूर बताएं कोई सुजाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जुरूर लिखें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जुरूर करें और हाँ दोस्तों इस चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें अगली वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार